चौदह सितंबर को इंडिया गठबंधन की ओर से एक निर्णय लिया गया जिसमें चौदह पत्रकारों का बहिष्कार किया गया, जिसमें दस चैनलों के इन चौदह पत्रकारों के नाम शामिल है जिनके डिबेट शो में इंडिया अलायंस का कोई भी प्रवक्ता और प्रतिनिधि नहीं जाएगा। इसमें आज तक की चित्रा त्रिपाठी, आज तक की सुधीर चौधरी, न्यूज़ एटीन इंडिया के अमीश देवगन और अमन चोपड़ा, रिपब्लिक टीवी के अर्नब गोस्वामी और भारत ट्वेंटी फोर की रूबिका लियाकत और टाइम्स नव भारत के सुशांत सिन्हा और, और टाइम्स नेटवर्क की नाविका कुमार और डीडी न्यूज़ के अशोक श्रीवास्तव और आज तक के गौरव सावंत और भारत एक्सप्रेस की अदिति त्यागी और इंडिया टीवी की प्राची पराशर और नेटवर्क एटीन के आनंद नरसिम्हन और इंडिया टुडे के शिव अरूर का नाम इसमें शामिल है। आखिर ऐसा क्या हुआ पिछले नौ सालों में जिसको लेकर इंडिया गठबंधन और तमाम विपक्षी पार्टियां जो निर्णय आज तक नहीं ले पाई, आज वह निर्णय लेने पर मजबूर हो गई। वहीं पर पवन खेड़ा ने भी इसके बारे में ट्वीट करते हुए कहा है कि हम नफरत के बाजार में हम अपनी दुकान सजाने वहां पर नहीं जाएंगे, क्योंकि वहां पर सिर्फ और सिर्फ नफरत फैलाई जाती है। यही कारण है कि पिछले नौ सालों में मैंने देखा और आपने भी देखा है कि इन तमाम पत्रकारों ने सिर्फ और सिर्फ सवाल पूछा है, तो सवाल पूछा है विपक्ष से। पत्रकार होने का क्या मकसद होता है और पत्रकारिता किसे कहते हैं, शायद ये पत्रकार भूल ही चुके हैं। और ये पत्रकार ये भी भूल चुके हैं कि सरकार कौन सी है, हमें सवाल सरकार से करना है या फिर विपक्ष से करना है। परंतु इन तमाम पत्रकारों ने अपने टीवी शो में सवाल किया है तो सिर्फ और सिर्फ विपक्ष से किया है। वहीं पर जब चौदह पत्रकारों का बहिष्कार किया गया है तो देखिए कि इस तरीके से पत्रकार बिलबिला उठे हैं। और बहिष्कार करने के पीछे जो सबसे मुख्य वजह मुझे नज़र आ रही है और मुझे ऐसा लगता है कि क्या इससे फ़ायदा होगा या नहीं होगा वो तो अलग बात है, परंतु इसके बहिष्कार के पीछे की सबसे बड़ी वजह है कि इन पत्रकारों ने सवाल करना छोड़ा है। इन पत्रकारों ने सवाल सिर्फ विपक्ष से पूछा है। इन पत्रकारों की डिबेट का मुद्दा विपक्ष के खिलाफ होता है और एजेंडा भी विपक्ष के खिलाफ होता है। कोई भी डिबेट सरकार से सवाल पूछने वाली नहीं की है, हालांकि सरकार की तारीफ में ही है वो रोजाना डिबेट लेकर आ जाते हैं। पिछले नौ सालों में उन्होंने सरकार से सवाल पूछने वाले मुद्दों को चिमटे से भी नहीं छुआ है और लगातार विपक्ष को टारगेट करने में सबसे आगे रहे हैं। यही वो तमाम कारण हैं जिनके कारण विपक्ष के जो प्रवक्ता हैं वो थक चुके हैं इनके सवालों के जवाब देते देते, क्योंकि इनका सिर्फ और सिर्फ एजेंडा है। पत्रकार का काम सवाल करना होता है, वह सवाल सत्ता से भी होता है, परंतु सत्ता से सवाल गायब है और सिर्फ और सिर्फ विपक्ष को टारगेट करना है। यही सबसे बड़ा कारण है जिसके कारण और हिंदू मुसलमान के नाम पर सबसे ज़्यादा बहस करते हैं और यही मुद्दा कहीं से ढूंढ के लाते हैं। तो ये वो मुख्य कारण है जिसके कारण इंडिया अलायंस ने सोचा कि हमें नफरत की खेती नहीं करनी है, हमें इनके एजेंडे में नहीं फंसना है, तो हमें इन तमाम पत्रकारों का बहिष्कार करना होगा। जब से इन तमाम पत्रकारों का बहिष्कार हुआ है तब से ये तमाम पत्रकार ताल ठोक कर कह रहे हैं कि हम सवाल पूछते हैं इसलिए हमारा बहिष्कार किया गया है, परंतु इन पत्रकारों से सवाल कौन पूछे कि सवाल किससे पूछा जाता है। सवाल जिसके पास ताकत हो, सवाल जिसके पास सत्ता हो, सवाल उससे पूछा जाता है। जो पिछले नौ सालों में सरकार में नहीं है, आप उन्हीं से सवाल किए जा रहे हैं, तो क्या ये सवाल करना है या फिर सरकार की चरण वंदना करना होता। वहीं पर ये पत्रकार कह रहे हैं कि हमारा बहिष्कार किया गया है तो हमें एक प्रकार से ये इनाम मिला है कि हम ईमानदार पत्रकार हैं और ये हमारे लिए सर्टिफिकेट है। परंतु 2014 में जब भारतीय जनता पार्टी ने एनडीटीवी और रवीश कुमार के शो का बहिष्कार किया गया था, तब किसी को ये नहीं लगा था कि पत्रकारिता का गला घोंटा जा रहा है और ऐसा नहीं होना चाहिए। उस समय किसी ने भी आवाज़ नहीं उठाई थी। वहीं पर इन चौदह पत्रकारों को बैन किया गया है, तब इन पत्रकारों की तरफ से क्या कहा गया है वो देखिए। रूबिका लियाकत लिखती है कि इसे बैन करना नहीं, इसे डरना कहते हैं। इसे पत्रकारों का बहिष्कार करना नहीं, सवालों से भागना कहते हैं। आपको आदत है हाँ में हाँ मिलाने की, वो न कल किया था न आगे करूँगी। बैन लगाने की हिम्मत उन नेताओं पर लगाइए जो मोहब्बत की दुकान में कूट कूट कर भरी नफरत परोस रहे हैं। सवाल बेलोस थे और आगे भी रहेंगे। जय हिंद। अमन चोपड़ा लिखते हैं, वैसे हामिद अंसारी के इंटरव्यू के बाद से ही मैं इस बॉयकॉट वाले बेज को गर्व से लेकर चल रहा हूं, लेकिन सवाल पूछना अब तक नहीं छोड़ा है। बहिष्कार एक पत्रकार के लिए सबसे बड़ा बेज ऑफ ऑनर है। इस सम्मान के लिए धन्यवाद। वहीं पर मिस देवगन लिखते हैं, इंडिया गठबंधन की बैठक का नतीजा सनातन पर प्रहार और सवालों का जवाब देने से इनकार, सवाल पूछने वाले पत्रकारों को बैन करना, लेकिन ये निडर पत्रकारिता जारी रहेगी, ना हम झुके हैं न झुकेंगे। जय हिंद। सुधीर चौधरी लिखते हैं कि इंडिया गठबंधन ने उन पत्रकारों की लिस्ट जारी की है जिन्होंने चरण चुंबन बनने से इनकार कर दिया है, अब इनका बहिष्कार किया जाए। अब देखना ये है कि भारत का मीडिया इसका क्या जवाब देता है। जी हाँ, आपने देखा कि किस तरीके से पत्रकार अब भी एक प्रकार से अपने अंतर्मन में मुग्ध हैं और चाटुकारिता में मंत्रमुग्ध हैं और कह रहे हैं कि हम सवाल पूछ रहे हैं, परंतु इन तमाम पत्रकारों से कौन पूछे कि आप सवाल किन से पूछ रहे हैं। तो सत्ता में नहीं, जिनके पास ताकत नहीं है, जो सत्ता चला रहे हैं उनसे सवाल पूछा जाना चाहिए। नहीं, उनसे सवाल हम नहीं पूछेंगे। ये बहुत ही गर्व के साथ कहा जा रहा है और इसे कहा जा रहा है कि हमारे लिए बेज ऑफ ऑनर है। इसे बेज ऑफ ऑनर नहीं कहते, इसे शर्म न आना कहते हैं, इसे बेशर्मी कहते हैं कि खुद स्वीकार कर रहे हैं कि हाँ हम सवाल पूछते हैं विपक्ष से और एक तरफा पूछते हैं। यही कारण है कि आपका बहिष्कार किया गया है। इसी पर एनबीडीए जो हमारे मीडिया का समूह का जो संस्थान है, उन्होंने इसकी कठोर आलोचना की है। इस पर योगेंद्र यादव ने क्या कहा है वो आप सुनिए।
सोच रहा था, शर्म नहीं आती इन लोगों को। एक संस्था है नेशनल ब्रॉडकास्टर्स डिजिटल एसोसिएशन, इन लोगों ने इन नफरती एंकरों के दंगा फैलाने पे एक शब्द नहीं बोला। प्रधानमंत्री ने 10 साल तक प्रेस कॉन्फ्रेंस नहीं की, एक अनुरोध नहीं किया। जब bjp ने एंकरों का बायकॉट किया तो चुप रहे, लेकिन कल जब इंडिया कोएलिशन ने एंकर्स का बायकॉट किया तो स्टेटमेंट निकालते हैं, प्रेस की आजादी पे हमला, इमरजेंसी जैसे हालात। अरे अकल के दुश्मनों, जब सरकार प्रेस का गला घोंटती है इमरजेंसी में, उसकी तुलना आप ऑपोजिशन से करते हो। इन नफरती एंकरों का बायकॉट करके क्या गलती की? हाँ, एक गलती की, ये काम बहुत पहले करना चाहिए था।
जी हाँ, आपने वीडियो देखा। वहीं पर इंडिया गठबंधन का बहिष्कार जिन पत्रकारों का किया है, इससे अभी इंडिया गठबंधन को फ़ायदा हो न हो, परंतु नुकसान इस चीज़ का ज़रूर होगा कि इंडिया गठबंधन के नेताओं को कम एक प्रकार से कवर किया जाएगा, उनको कम स्पेस मिलेगा मीडिया में, वैसे भी कम मिलता है। अब इन चौदह जो पत्रकार हैं उनकी डिबेट में वैसे भी नहीं जाएंगे और उनके चैनल में जो डिबेट होगी उन डिबेट में भी अब इनके प्रवक्ताओं को टारगेट किया जाएगा और फिर से वही खेल खेला जाएगा जो ये खेलना चाहते हैं। वहीं पर इसके बारे में आप क्या सोचते हैं कि क्या ये एक सकारात्मक कदम होगा या फिर कहें तो विपक्ष ने एक और भूल कर दी है, क्योंकि उनको पहले भी कम स्पेस मिलता था, अब उन्होंने पत्रकारों का बहिष्कार किया है, तो क्या इसको घाटा होगा? और क्या विज्ञापन के ज़रिए से भी ये सरकारें जो तमाम इनको भर भर के विज्ञापन देती हैं, जो केंद्र की सरकार तो इनके पास नहीं है, परंतु जो राज्य की सरकारें हैं, क्या इन तमाम चैनलों को विज्ञापन देना बंद करेगी? क्या इससे प्रभाव पड़ेगा? वो आप हमें नीचे कमेंट करके बता सकते हैं। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। आने वाले वीडियोज़ की सूचना पाने के लिए बेल आइकन को जरूर दबाएं।